हेलो एवरीवन, नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? सो, आप सभी के डिमांड पे ये जो वीडियो है Budget Related Stocks के ऊपर हम डिस्कशन करने वाले हैं। कुछ ऐसे ज़बरदस्त टेक्निकल चार्ट को डिस्कस करेंगे जो कि अहम लेवल पे है। और जैसा कि आपको पता है कि जुलाई में निर्मला सीतारमन जी अपना सातवां बजट जो है वो पेश करने वाली है, जो कि मोस्ट लाइकली अभी जो पता चल रहा है 10 से लेके 25 जुलाई के बीच में, इसी के बीच में कभी ये बजट आ सकता है। सो चलिए देखते हैं कुछ दमदार टेक्निकल चार्ट एंड उसके बेसिस पे हम उन स्टॉक्स को आइडेंटिफाई करेंगे और एक शॉर्ट और स्विंग को फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे। तो एक एक करके इन सभी स्टॉक्स को देखते हैं, वीडियो को एंड तक देखिए ताकि आपको सारे स्टॉक्स के बारे में पता चल सके। तो सबसे पहले जैसा कि हमने देखा कि लास्ट वीक मार्केट ने एज सच कोई बहुत बड़े मोमेंट नहीं दिए, एक कंसोलिडेशन आप देख सकते हो कि डेली टाइम फ्रेम में देखने को मिला। तो नो डाउट मार्केट को भी एक पूरा आपका जो ब्रॉडर व्यू है वो आपको हमेशा देखना है कि ओवरऑल अगर मार्केट बहुत ज़्यादा परफॉर्म नहीं करेगा तो फिर जो आपका पर्टिकुलर स्टॉक है वो भी नहीं चलेगा। तो मार्केट का डायरेक्शन आपको हमेशा ध्यान में रखना है एंड उसी के बेसिस पे आपके जो डिसीजंस हैं वो भी टाइम टू टाइम अपडेट होने चाहिए, वो भी चेंज होने चाहिए अगर मार्केट में कोई बहुत बड़े यहाँ पे उथल पुथल देखने को मिलती है तो। तो चलिए जानते हैं कि सबसे पहला स्टॉक कौन सा है। सो, सबसे पहला स्टॉक, अब जैसा कि आपको पता है कि बजट जब भी आता है तो आ, सबसे पहला जो सेगमेंट होता है वो एग्रीकल्चर सेगमेंट में हो, होता है और वो हमेशा लैमलाइट में रहता है और उससे रिलेटेड बजट में कुछ ना कुछ चीज़ें रहती हैं। सो, हम इसमें पहले भी मैं बहुत सारे इस पे अपडेट आ, कर चुका हूँ। तो एक जो स्टॉक है आ, जो कि फर्टिलाइजर से रिलेटेड फैक्ट, सो फर्टिलाइजर में फैक्ट को अगर आप देखोगे तो ये वीकली टाइम फ्रेम है एंड वीकली टाइम फ्रेम में ये जो कैंडल आप देख रहे हो डेफिनेटली ये एक अच्छा खासा ब्रेकआउट माना जाएगा। सो फरवरी से लेके और अभी तक का एक अच्छा ये सप्लाई जोन था एंड then इसके बाद फाइनली एक ठीक ठाक यहाँ से ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है। तो छोटे टाइम फ्रेम में अगर देखा जाए, लाइक डेली टाइम फ्रेम में अगर आप देखोगे तो पिछले चार ट्रेडिंग सेशन में एज सच कोई बहुत बड़े मोमेंट नहीं आए इसके बाद। सो ये एक ब्रेकआउट लेवल था, तो वापस बेस्ट डिमांड एरिया के लिए आप छोटे टाइम फ्रेम में इस स्टॉक को कंसीडर कर सकते हो। एंड 15 मिनट में जब आप देखोगे तो एक जो पहला डिमांड एरिया रहेगा इस स्टॉक के लिए। सो अगर ये ब्रेकडाउन होता है तो अभी एक इंपॉर्टेंट यहाँ पे अगर आप देखोगे तो मल्टीपल टाइम सपोर्ट ले चुका है। सो जब भी ये स्टॉक इसके नीचे क्लोज हो, लाइक छः सौ पैंसठ रुपये के नीचे क्लोज होना शुरू कर दिया है, तो फिर आपको ईजिली जो पहला लेवल है वो आपको देखने को मिल जाएगा, विच इज़ सेवन थर्टी फाइव, माफ़ कीजिएगा ये सात सौ पैंसठ का लेवल है। उसके नीचे अगर क्लोज होना शुरू कर जाता है तो फिर जो पहला डिमांड एरिया है जो कि सात सौ पैंतीस सैंतीस से लेके सात सौ पच्चीस रुपये तक का ये लेवल रहेगा। एंड then market में थोड़ा सेलिंग का प्रेशर ज़्यादा रहता है तो आपको नीचे के जो डिमांड एरिया है मार्केट उसको भी टेस्ट करता हुआ देखने को मिल जाएगा, जो कि as compare to yellow region ये ग्रीन वाला है वो ज़्यादा अच्छा डिमांड एरिया है, which is around seven hundred six to लेकर सिक्स एटी सिक्स तक का ये लेवल है। तो ये एक अच्छा खासा आपके लिए फर्टिलाइज़र स्टॉक है जिसका टेक्निकल व्यू अभी काफ़ी बढ़िया देखने को मिल रहा है। तो इसको फोकस में रखिए, इसके ऊपर कंप्लीट एनालिसिस करिए। बात करें दूसरे दमदार स्टॉक के बारे में तो दूसरा स्टॉक हाल ही में अभी stock market में लिस्ट हुआ है। मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे एक स्टॉक है जिसका नाम है आधार हाउसिंग। तो इसके बारे में आप जाके इसके जो फंडामेंटल है इसको थोड़ा सा पढ़िएगा, बहुत ही ज़बरदस्त यहाँ पे फंडामेंटल देखने को मिल रहा है। सो अगर मैं बात करूँ आधार हाउसिंग के बारे में तो अभी बहुत ही पहले अगर आप देखोगे तो ये stock market में आया है एंड लिस्टिंग के बाद स्टॉक ने एक अच्छा खासा रिटर्न भी यहाँ पे दिया है। सो अगर मैं बात करूँ यहाँ पे स्टॉक लास्ट वीक की परफॉर्मेंस की तो लास्ट वीक भी एक अच्छा ब्रेकआउट यहाँ पे रहा है। हालांकि अभी बहुत ज़्यादा यहाँ पे पैटर्न्स बने नहीं है, लेकिन डेली टाइम फ्रेम में देखोगे तो ये एक अच्छा खासा ब्रेकआउट है। सो एक वापस डिमांड एरिया जो अगर मैं बात करूँ इस स्टॉक के लिए, क्योंकि हाउसिंग से रिलेटेड स्टॉक है, हाउसिंग फाइनेंस से रिलेटेड डेफिनेटली बजट में कुछ ना कुछ चीज़ें रहती रहती हैं, तो यहाँ पे ये स्टॉक रिएक्ट कर सकता है। अगर बात करें इसके लिए एक ज़बरदस्त डिमांड एरिया के लिए तो 390 से लेके जो ये स्टॉक है लगभग 375 तक का एक अच्छा खासा डिमांड एरिया आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा। तो इसको भी अपने वॉच लिस्ट में रखिए, एनालिसिस पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़बरदस्त स्टॉक ये होने वाला है। सो आई होप कि अभी तक आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा। तो चलिए इस वीडियो के लिए ना एक छोटा सा लाइक एम रखते हैं। बहुत सारे लोग हैं जो वीडियोस देखते हैं लेकिन लाइक नहीं करते हैं, तो एक छोटा सा आप सभी के लिए लाइक एम है इस वीडियो के लिए विच इज़ 200। तो दो ह-, दो सौ का लाइक एम है, तो जल्दी से वीडियो को लाइक करना है आपको और कुछ नहीं करना है। सो अगर मैं बात करूं, अ, अगले स्टॉक के बारे में तो अगला जो स्टॉक है वो भी हाउसिंग से रिलेटेड ही है और बहुत ही ज़बरदस्त रिटर्न दिया। मैं बात कर रहा हूँ एनबीसीसी के बारे में। तो इसको ज़रा इसका वीकली व्यू अगर आप देखोगे तो डेफिनेटली ये भी एक अच्छा खासा ब्रेकआउट देता हुआ आपको यहाँ दिखेगा। सो लास्ट वीक एक ज़बरदस्त ब्रेकआउट था और इसको हमने अपने लाइव सेशन में भी मल्टीपल टाइम डिस्कस किया हुआ। तो बहुत ही दमदार स्टॉक, बहुत ही बेहतरीन स्टॉक, इसके बारे में और ज़्यादा आप एनालाइज कर सकते हैं। बात करें एंट्री पॉइंट की तो यहाँ पे जो बेस्ट डिमांड एरिया रहता है इस स्टॉक के लिए, सो आप देख सकते हो कि इस ब्रेकआउट के बाद जो डिमांड बनता है जहाँ से स्टॉक लास्ट वीक भी इनफैक्ट अगर आप देखोगे यहाँ पे लास्ट ट्रेडिंग सेशन में एक अच्छा खासा वापस सपोर्ट लेता हुआ दिखा है। तो जिन लोगों ने एंट्री ले रखा है तो मुझे लगता है कि थोड़ा सा इसमें होल्ड करना चाहिए। तो अभी वापस जो लेवल बनता है 153 से लेकर लगभग 145 का एक अच्छा खासा डिमांड एरिया है, तो इस पर थोड़ा फोकस रखिए, इसको अपने वॉच लिस्ट में रखिए। आने वाले टाइम में अगर मार्केट अच्छा करता है तो इसमें एक बढ़िया मोमेंटम देखने को मिल सकता है। यहाँ पे चार्ट पैटर्न थोड़ा पॉजिटिव आपको देखने को मिल जाएगा, एक अच्छा खासा ब्रेकआउट भी है, चाहे डेली टाइम फ्रेम की बात करें या फिर वीकली टाइम फ्रेम की।
बात करें अगले स्टॉक के बारे में तो वो भी हाउसिंग से रिलेटेड ही है। मैं बात कर रहा हूँ हुडको के बारे में, बहुत ही बेहतरीन स्टॉक और इसको तो मल्टीपल टाइम हमने डिस्कस किया है। अब हुडको को अगर आप देखोगे डेली टाइम फ्रेम में तो लास्ट वीक कोई बहुत बड़ी परफॉर्मेंस नहीं देखने को मिली। यहाँ पे अगर आप देख सकते हो एक सीधा सा कंसोलिडेशन है। तो सिंपल सी बात है, डेली टाइम फ्रेम में ये जो स्टॉक है जो इसके लिए एक बेस्ट डिमांड एरिया बनता है, जो कि 240 से लेके लगभग 205 तक ये एक अच्छा खासा डिमांड एरिया, या फिर मोटा मोटी आप कह लो कि दो सौ रुपये तक का ये एक अच्छा एरिया है। तो अभी ये स्टॉक 280 के आसपास घूम रहा है। तो ये भी अगर आप इसका ब्रॉडर व्यू देखोगे वीकली टाइम फ्रेम पे तो इसमें भी एक ज़बरदस्त ब्रेकआउट आया था एंड then breakout के बाद स्टॉक ने जो इलेक्शन के टाइम एक वॉलेटिलिटी आई थी तो अपने इस जो रीटेस्ट लेवल है उसको भी टेस्ट किया। तो थोड़ा सा डाउन साइड के लिए अपन वेट करेंगे क्योंकि यहाँ पे टेक्निकल चार्ट काफ़ी ज़्यादा आपको पॉजिटिव दिखेगा short term point of view से भी, लेकिन यहाँ पे मार्केट का व्यू हमेशा आपको क्लियर रखना है कि ओवरऑल मार्केट का क्या व्यू है। अगर मैं बात करूँ अगले स्टॉक के बारे में, पांचवा जो स्टॉक है इसको मैंने लिया है केमिकल सेक्टर से रिलेटेड, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा फोकस ज़्यादा रहता है हाउसिंग या फिर केमिकल्स या एग्री से रिलेटेड जो स्टॉक्स हैं उसमें अच्छा खासा मोमेंटम देखने को मिल जाता है। तो अगर मैं बात करूँ यहाँ पे केमिकल, तो यहाँ मार्केट लीडर है टाटा केमिकल। तो यहाँ पे थोड़ा सा आप ध्यान रखो, अब टाटा केमिकल क्या कर रहा है यहाँ पे, तो वीकली टाइम फ्रेम में अगर आप देखोगे तो एक यहाँ ट्रेंड लाइन से अच्छा खासा रिजेक्शन देखने को मिला। हालांकि इसको लास्ट वीक क्लियर करने की कोशिश किया, इसको ब्रेकआउट देने की कोशिश किया, लेकिन फिर भी यहाँ स्टक करके रह गया। तो अपने को यहाँ पे लगभग लगभग ग्यारह सौ साठ पैंसठ का या सत्तर तक का एक अच्छा खासा क्लोजिंग बेसिस पे कैंडल चाहिए। सो डेफिनेटली इसका ब्रेकआउट फिर माना जाएगा। एंड then जब इसको पुल बैक करता है, रीटेस्ट करता है, इस ब्रेकआउट के बाद वापस ग्यारह सौ रुपये के आसपास, ग्यारह सौ दस रुपये के आसपास आता है, देन एंट्री प्लान किया जा सकता है। तो इसमें दो काम करना है, पहले आपको वेट करना है एक अच्छे कैंडल के लिए एंड then pull back आता है तो फिर हम इसमें प्लान कर सकते हैं, क्योंकि इसके बाद ये कंफर्मेशन आपको एक तरह का मिल जाएगा टाटा केमिकल के लिए। चलिए जानते हैं कि अगला दमदार स्टॉक कौन सा है, बेहतरीन फंडामेंटल वाला स्टॉक है। उससे पहले जिन लोगों ने अभी तक टेलीग्राम नहीं ज्वाइन किया ना, तो एक बार आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना। बहुत सारे लोग पूछते हैं कि सर कोर्स के ऊपर जब ऑफर आते हैं तो वो कैसे पता चलता है, तो डेफिनेटली आपको कोर्स के ऊपर जो भी ऑफर्स आते हैं वो आपको टेलीग्राम में देखने को मिल जाते हैं। सो जैसा कि आपको पता है कि अगर आप stock market को सीखना चाहते हो बिल्कुल बेसिक से एडवांस लेवल तक, तो फिर आपके लिए ये कोर्स है जिसमें आपको business, balance sheet analysis, technical chart pattern बिल्कुल ही जीरो से एडवांस लेवल तक सीखने का मौका मिलता है। बहुत सारे लोगों ने इस कोर्स को कंसीडर कर रखा है। आप इनके रिव्यूज़ वगैरह चेक कर सकते हैं, more than 550 reviews are there. तो ये सारा कुछ अगर आप मार्केट को सीखना समझना चाहते हो इन डिटेल, तो ये कोर्स आपके लिए एक परफेक्ट कोर्स हो सकता है। तो उसके लिए क्या करना है कि जब भी आपको ऑफर वगैरह आते हैं तो वो टेलीग्राम में आपको अपडेट हो जाते हैं। तो टेलीग्राम वीडियो का जो डिस्क्रिप्शन है, इसी वीडियो का जो डिस्क्रिप्शन है वहाँ पे मिल जाएगा लिंक, वहाँ से आप ज्वाइन कर लीजिए। क्योंकि अगर डायरेक्टली नाम से सर्च करके आते हो तो the swing guru के नाम पे बहुत सारे और भी फेक चैनल्स बन चुके हैं जहाँ पे टिप्स वगैरह दिए जाते हैं, वो हमारे चैनल बिल्कुल भी नहीं है। हम किसी तरह के टिप्स वगैरह शेयर नहीं करते हैं बाइंग सेलिंग से रिलेटेड या इंट्राडे या फ्यूचर एंड ऑप्शन से रिलेटेड। तो वीडियो के लिंक के थ्रू ही अगर आप ज्वाइन करते हैं तो सेफली एक जो हमारा जेन्युइन TELEGRAM CHANNEL है वहाँ पहुँचते हैं। चलिए अब बात करते हैं कि कौन सा है वो लास्ट का शेयर। देखिए पीछे बहुत ज़्यादा तहलका मचाया इस शेयर ने। मैं बात कर रहा हूँ हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड। डेफिनेटली ये हमेशा से ही फोकस में था और फिर अगेन फोकस में आया है। और जैसा कि हमने डिस्कस किया था, इस वॉलेटिलिटी में एक मौका मिला था ज़बरदस्त यहाँ बाइंग करने का, तो जिनके पास है तो सिंपल होल्डिंग यहाँ पे रखनी चाहिए, अच्छा खासा यहाँ पे आपको प्रॉफिट भी हो रहा होगा। तो डेली टाइम फ्रेम में अगर आप देखोगे तो ये स्टॉक लगभग अपने लाइफ हाइज के आसपास गया है। तो थोड़ा सा हम रीटेस्ट के लिए वेट करेंगे कि इन केस अगर मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग आती है तो जो सबसे बेस्ट एरिया वापस रहेगा, जो सबसे बेस्ट डिमांड लेवल रहेगा इस स्टॉक के लिए, विच इज़ अराउंड 4740 45 से लेके यहाँ पे 4550 के आसपास तक का ये लेवल है। तो अभी ये वापस अपने सेलिंग एरिया के आसपास आ जाता है, तो हम देखते हैं कि ये क्या ब्रेकआउट करता है या फिर वापस रिवर्सल लेता है इस पूरे लेवल से। तो इस पे भी फोकस बनाए रखिए। और definitely market leader monopoly business है और बहुत ही ज़बरदस्त कामकाज है एचएएल का, तो इसमें भी आने वाले दिनों में आपको एक अच्छा खासा मोमेंटम देखने को मिल सकता है। तो ये थे इलेक्शन से जो बजट से रिलेटेड छः स्टॉक। आई होप कि आपने इनको नोट डाउन किया होगा और अपने वॉच लिस्ट में रखिए। ये किसी तरह की बाइंग सेलिंग रिकमेंडेशन नहीं थे, ये पूरा जो कंप्लीट वीडियो हमने बनाया एनालिसिस पॉइंट ऑफ व्यू से हमने इसको डिस्कस किया है ताकि आपको टेक्निकल एनालिसिस के बारे में पता चल सके। तो डेफिनेटली अगर आप टेक्निकल एनालिसिस के बारे में जानते हो, प्राइस को एनालाइज करना जानते हो, तो ऐसे बड़े-बड़े मोमेंट्स को आप सिंपली पकड़ सकते हो। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो सिर्फ और सिर्फ छः से सात दिनों में बत्तीस परसेंट का मोमेंट आपको देखने को मिला। ना सिर्फ वॉलेटिलिटी वाले दिन, उसके अगले दिन भी मार्केट जब आया था तो मार्केट ने अपॉर्चुनिटी दिया था। इसीलिए आपको प्राइस बिहेवियर को सीखना बहुत ज़रूरी है। विदाउट प्राइस बिहेवियर आप शॉर्ट टर्म में एक रोटेशन नहीं कर सकते अपने पैसे का। इस कहीं से भी आप, मैं ये नहीं कहता हूँ कि आप सिर्फ मेरे से ही सीखो, लेकिन आपको सीखना बहुत ज़रूरी है और सीखो वहीं से जहाँ पे आपको एडवांस लेवल का प्राइस एक्शन सिखाए, ठीक है। बिकॉज इंडिकेटर वगैरह तो बहुत ज़्यादा आपको वहाँ पे एक्यूरेसी नहीं देंगे और इसके चक्कर में आपके बहुत सारे लॉसेस भी हो सकते हैं। So thank you so much for watching this video. मिलते हैं आपसे बहुत जल्द लाइव सेशन में। आई होप आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा। This is signing off to Rajiv Singh Rajput. जय हिंद।